जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आंगनबाड़ी की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, ये जो आंगनबाड़ी की भर्ती है ये आंगनबाड़ी हेल्पर यानी कि सहायिका और आंगनबाड़ी वर्कर यानी कि कार्यकर्त्री, ये दोनों के पदों पर निकली हुई है। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप टेंथ और एट्थ पास यानी कि आठवीं और अगर दसवीं पास हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये दोस्त दोस्तों जो भर्ती है वो भर्ती महिलाओं के लिए है। ये जो भर्ती है दोस्तों, मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ, ये भर्ती ओनली महिलाओं के लिए है। तो सबसे पहले तो मैं इसका आपके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ, उसके बाद में मैं आपको इस भर्ती के बारे में डिटेल में बताऊँगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हम इस समय हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर ये रिक्रूटमेंट पर अगर हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जितनी भी भर्ती निकली हुई है पूरी की पूरी डिटेल आ जाएगी। ये साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, P D W P D D W N C D A, ठीक है। नेम ऑफ डिपार्टमेंट ये हो गया। Vacancies of anganwadi workers 19, mini anganwadi workers 4 and anganwadi helpers एक सौ बासठ, ठीक है। ये होगी दोस्तों आपकी वैकेंसीज की डिटेल, ठीक है। उसके बाद में आपकी लास्ट डेट फॉर अप्लाई है 20 अक्टूबर 2020, मतलब आपके लिए इस भर्ती में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको 20 अक्टूबर 2020 से पहले अप्लाई करना होगा। कैसे करना होगा वो हम आपके लिए आगे वीडियो में बताएंगे। यहाँ पर दोस्तों ये जो नोटिस है, वैकेंसीज की डिटेल है, उसको हम डाउनलोड करके आपको दिखाते हैं, क्योंकि आंगनबाड़ी की जो वैकेंसीज होती हैं वो गाँव के हिसाब से होती है, किस गाँव में कितनी वैकेंसीज हैं, कौन कौन से गाँव में वैकेंसीज हैं। ये दोस्तों नोटिस यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। इसको हम ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद में हम आपके लिए इसको जूम करके पूरा नोटिस दिखा देते हैं कि यहाँ पर कौन कौन से गांव में और कितनी कितनी वैकेंसीज निकली हुई हैं। ये दोस्तों name of the project, name of the anganwadi centre, मतलब आंगनबाड़ी केंद्र जिसको हम बोलते हैं वो कौन सी है। उसके बाद में ये हो गया आपका कोड, ठीक है, ये मंडल हो गया, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी हो गया और वैकेंसीज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है दोस्तों। यहाँ पर करीब कुल मिला के 191 वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो हम आपके लिए इन जो वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए या फिर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आपको क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होगी, पूरी की पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो ये है दोस्तों पूरी वैकेंसीज। चलिए अभी हम आपको लेके चलते हैं दोस्तों वापस थोड़ा सा। तो यहाँ पर हम हैं दोस्तों इस समय जहाँ पर इस भर्ती के बारे में फुल डिटेल्स में दिए गया है, ठीक है।
तो दोस्तों ये जो पोस्ट अपडेट हुई थी 13 अक्टूबर 2020 के लिए हुई थी और वैकेंसीज हैं दोस्तों टोटल 183। यहाँ पर साफ साफ ब्रीफ इंफॉर्मेशन में लिखा हुआ है दोस्तों, women development and child welfare department West Godavari has given a notification for the recruitment of anganwadi worker, anganwadi helper vacancies for local merit candidates. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों women development and child welfare department जो है उसने anganwadi वर्कर और anganwadi हेल्पर यानी कि anganwadi कार्यकर्त्री और सहायिका के लिए यहाँ पर दोस्तों वैकेंसीज के लिए सर्कुलर जारी कर दिया है। यहाँ पर आपकी जो लास्ट डेट होगी अप्लाई करने के लिए वो होगी दोस्तों आपकी 20 अक्टूबर 2020 अप टू 5 PM। मतलब आपके लिए 13 अक्टूबर को ये वैकेंसीज निकली हैं और 20 अक्टूबर तक आप इस भर्ती में अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो 5 बजे तक अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट होगी वो 21 साल से 35 साल के बीच में होनी चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों जो एस सी एस टी के लिए जो आपका रिजर्वेशंस होते हैं एक्स्ट्रा एप्लीकेबल होता है जो एज रिलैक्सेशन के लिए, वो आपके लिए दिया जाएगा एज पर गवर्नमेंट रूल। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, साफ साफ देख सकते हैं, age relaxation is applicable as per rules. ठीक है, तो आपकी जो मिनिमम एज होगी दोस्तों 21 ईयर्स और मैक्सिमम एज आपके होने चाहिए 35 ईयर्स। तो कहने का मतलब 1 जुलाई 2020 के लिए आपकी एज 21 साल से 35 साल के बीच में अगर है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती में आपके लिए अप्लाई करने के लिए जो आपका एज लिमिट होगी वो मैं आपको बता चुका हूँ। और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो होगी आपकी 10th पास। अगर आप 10वीं क्लास पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर पोस्ट नेम है, तो पोस्ट नेम दोस्तों है anganwadi वर्कर। anganwadi वर्कर के दोस्तों यहाँ पर 19 वैकेंसीज हैं। उसके बाद में दोस्तों मिनी anganwadi वर्कर, तो मिनी anganwadi वर्कर की भी यहाँ पे 4 वैकेंसीज हैं। उसके बाद में आती है दोस्तों anganwadi हेल्पर। ठीक है, तो जो anganwadi हेल्पर यानी कि सहायिका की जो भर्ती है वो है दोस्तों 160 वैकेंसीज हैं इसकी। ठीक है, तो कुल मिला के यहाँ पर 183 वैकेंसीज के लिए यहाँ पर सर्कुलर जारी किया गया है women development and child welfare department की तरफ से। दोस्तों अगर आपको इस भर्ती से रिगार्डिंग कोई भी डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपके, आप सभी जानते हैं कि आपके एक एक कमेंट का मैं जवाब देता रहता हूँ। ठीक है, तो उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए अभी इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देते हैं और ये भर्ती किस स्टेट के लिए है, कौन-कौन इस भर्ती में अप्लाई कर सकता है, वो हम आपको बताने वाले हैं। तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जूम करके ठीक से हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं श्री वाई एस जगमोहन रेड्डी, यही ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको दिखाई थी, यहीं से वो मैंने नोटिस डाउनलोड करके दिखाया था। होम वो honourable chief minister government of Andhra Pradesh. तो ये जो दोस्तों वैकेंसीज हैं वो आंध्र प्रदेश की महिलाओं के लिए हैं और जो कि मैरिड हैं, ठीक है, उनके लिए ये भर्ती निकली हुई है। और इस भर्ती का दोस्तों जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपको बाद में दोस्तों इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों वो कुछ आंध्र प्रदेश की भाषा में लोकल लैंग्वेज में दिया गया है, जिसकी वजह से हम इसको पढ़ नहीं पाएंगे। इसलिए मैंने दोस्तों आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर ले जाकर पूरी जानकारी दी है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मेरी कुछ समझ में आ रहा है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये दोस्तों एज लिमिट आपकी 1 जुलाई 2020 के लिए 21 साल से 35 साल के बीच में आपकी जो है वो एज लिमिट होनी चाहिए। क्लास टेंथ आपका पास होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों anganwadi anganwadi worker, anganwadi mini worker और anganwadi हेल्पर की ये जो वैकेंसीज हैं, ठीक है। यहीं पर आकर आपके लिए अपनी एप्लीकेशन के लिए जो है वो फिलअप करना है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, प्रोसीड टू फिल एप्लीकेशन। तो इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो एप्लीकेशन है उसके लिए आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए आकर आप अपनी एप्लीकेशन के लिए भर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने खुल चुका है। आप अगर आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं तो ये लैंग्वेज को जानते होंगे और आप इस लैंग्वेज में ये अपनी एप्लीकेशन जो है वो भर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। कल फिर मिलेंगे हम एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। लेकिन दोस्तों वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।